नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Rajasthan police 2021 जिला बीकानेर की कट ऑफ के बारे में। दोस्तों मैंने सर्वे करवाने के बाद में जो कट ऑफ प्राप्त की है तो वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो में। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, जिससे कि आप अपने आप का आकलन कर सकें और आपको मोटिवेशन मिल सके और आप निर्धारित कर सकें कि आपका पीएसटी का कॉल आएगा या नहीं आएगा। और वीडियो को शुरू से अंत तक देख पाएंगे तभी आपके जो भी डाउट्स, जो भी प्रश्न है वो क्लियर हो पाएंगे, क्योंकि अभ्यर्थी वीडियो कंप्लीट देखते नहीं है, फिर भी प्रश्न उठाते हैं और कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि सर मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, क्या मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो मेरे दोस्तों सिलेक्शन आपका पीएसटी क्लियर करने के बाद में ही निर्धारित हो पाएगा। आप मेरिट लिस्ट में अगर आप जा पाओगे तभी आपका सिलेक्शन निर्धारित हो पाएगा। उससे पहले आपका जो सबसे मेन टारगेट है वो आपका पीएसटी क्लियर करना। तो पीएसटी के लिए आपको कितने नंबर लाने ज़रूरी हैं तो वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप सबसे पहले पीएसटी क्लियर कीजिए। अगर आपको नंबर इस वीडियो में जो बता रहा हूं मैं, अगर उनके बीच में आ रहे हैं तो आपका 100% पीएसटी के लिए कॉल आएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, जो रियल कट ऑफ रहेगी फिजिकल के लिए तो वो इससे या तो एक दो नंबर ज़्यादा रहेगी या इससे एक दो नंबर कम रहेगी। लगभग अनुभव के आधार पर मैं बताना चाहूँगा यही कट ऑफ रहने वाली है। तो आप अपने आप का आकलन करके आपका पीएसटी का कॉल आएगा या, या नहीं आएगा ये निर्धारित कर सकते हैं। और आपने अभी तक अगर फिजिकल की प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट की है तो ये वीडियो देख के आपको जो मोटिवेशन मिले उसके आधार पे आप फिजिकल की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, जो मैंने सूची तैयार की है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और उसमें मैंने फिजिकल की जो कट ऑफ है वो बताई है। इसमें कैटेगरी के हिसाब से मेल फीमेल दोनों की बताई है, क्योंकि अधिकतर मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ बताई जा रही है लेकिन फीमेल कैंडिडेट्स की कहीं भी कट ऑफ देखने को नहीं मिल रही है, जिससे जो फीमेल कैंडिडेट है तो उनके मन में ये भाव रहता है कि हमारा पीएसटी के लिए कॉल आएगा या नहीं आएगा। तो वो फीमेल कैंडिडेट ये वीडियो के माध्यम से अपने आप का आकलन करके पीएसटी की प्रिपरेशन तैयारी कर सकती है दोस्तों। तो आइए दोस्तों, जो सूची मैंने तैयार की है वो मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो पहले की भर्ती आई थी उसमें कितनी पोस्ट थी कैटेगरी में और अब की बार कितनी पोस्ट हैं तो वो मैंने सारी डिवाइड की है। और मैं आपको जो कैटेगरी के हिसाब से सभी पिछली बार की पोस्ट और इस बार की पोस्ट को मेल फीमेल में डिवाइडेशन करके कितनी कट ऑफ रहेगी तो वो बताने का प्रयास किया है। दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट है उसकी अब की बार कितनी वैकेंसीज है। तो दोस्तों बीकानेर डिस्ट्रिक्ट की 85 वैकेंसीज है और इन 85 वैकेंसीज को सामान्य, ओबीसी, एससी, एसटी सभी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। और सोचने वाली बात दोस्तों, आपको एक ये फैक्ट भी ध्यान रखना है कि 58 जो पोस्ट हैं वो एक्स सर्विसमैन के लिए भी है। जो एक्स सर्विसमैन की जो पिछली भर्ती हुई थी उसमें भी काफ़ी सारे अभ्यर्थी थे जो अप्लाई नहीं कर पाए थे। एक्स सर्विसमैन उन्होंने अप्लाई नहीं किया तो इस वजह से जो पीछे वाली पोस्ट वैकेंसी निकली थी तो उनमें भी जो पोस्ट है वो खाली रह गई थी, उनको ऐड करके अब की बार 58 पोस्ट है जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट के लिए प्रस्तावित की गई है। दोस्तों बात करते हैं कट ऑफ के बारे में, तो सामान्य की अब की बार जो पोस्ट है टोटल वो है 31 है दोस्तों, और पिछली बार जो पोस्ट थी दोस्तों सामान्य के लिए वो थी 227 पोस्ट थी पिछली बार। इन 227 काफ़ी सारी पोस्ट थी, लेकिन अब की बार आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम पोस्ट प्रस्तावित की गई है, केवल इकतीस पोस्ट है। इन इकतीस पोस्ट को मेल फीमेल में डिवाइड किया गया। मेल के लिए तेईस पोस्ट प्रस्तावित की है और फीमेल के लिए आठ पोस्ट प्रस्तावित की है। तो दोस्तों अगर आप कट ऑफ की बात करें, आपके नंबर अगर 50 से चौवन के बीच में आ रहे हैं तो आपका 100 परसेंट पी का कॉल आएगा, और फीमेल कैंडिडेट हैं और आपके 48 से बावन के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपका 100 परसेंट पी का कॉल आ जाएगा। और आप पीएसटी क्लियर करते हैं तो आप मेरिट सूची में फिर आपका नाम आ जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी की। दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में अब की बार जो 12 पोस्ट हैं और इन 12 पोस्टों को मेल और फीमेल में डिवाइड करके मेल के लिए 10 पोस्ट रखी गई है और फीमेल के लिए केवल दो पोस्ट रखी गई है। पिछली बार की बात करें दोस्तों तो पिछली बार 96 पोस्ट थी ओबीसी कैटेगरी के लिए बीकानेर डिस्ट्रिक्ट से, काफ़ी सारी पोस्ट थी, लेकिन अब की बार बहुत ही कम पोस्ट हैं। तो इस वजह से भी दोस्तों अब की बार अगर देखा जाए तो कंपटीशन कंपटीशन है वो काफ़ी ज़्यादा रहने वाला है। और जो कोविड नाइन्टीन की वजह से अभ्यर्थियों ने अच्छी खासी प्रिपरेशन भी की है, तो एक ये रीज़न भी हो सकता है कि अब की बार जो कट ऑफ है वो हाई रहेगी पिछली बार के मुकाबले। और पिछली बार में दोस्तों जो बी पार्ट में था वो कंपलसरी था कि उसको पास करना है, तो कई अभ्यर्थी वो भी पास नहीं कर पाते थे, अब की बार वो भी हटा दिया है। तो ये चांसेस हैं कि इस बार जो कट ऑफ है वो हाई रहेगी। दोस्तों ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें तो दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और आपके उनचास से इक्यावन नंबर के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट पी के लिए कॉल आएगा। और फीमेल कैंडिडेट हैं और सैंतालीस से उनचास के बीच में आपके नंबर हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट फिजिकल कॉल आएगा। दोस्तों नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की। ईडब्ल्यूएस की अब की बार जो नौ पोस्ट प्रस्तावित की गई है, और दोस्तों पिछली बार ईडब्ल्यूएस की कोई पोस्ट नहीं निकाली गई थी, क्योंकि ईडब्ल्यूएस की अब की बार ही ये जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए है ये टेन परसेंट रिजर्वेशन अब की बार ही निर्धारित किया गया है। तो ये पहली बार है कि ईडब्ल्यूएस के लिए नौ पोस्ट निकाली गई है। इन नौ पोस्टों को मेल के लिए आठ पोस्ट है और फीमेल के लिए केवल एक ही पोस्ट प्रस्तावित की गई है। अब कट ऑफ की बारे बात करते हैं दोस्तों, अगर आप कट ऑफ की बात करें तो दोस्तों अगर 48 से 50 नंबर आपके आ रहे हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं और अब मेल कैंडिडेट है तो आपका 100 परसेंट फिजिकल कॉल आएगा। और फीमेल कैंडिडेट है और आपके 45 से ज़्यादा नंबर है या 45 है तो आपका 100 परसेंट फिजिकल कॉल आएगा। अब बात करते हैं दोस्तों एमबीसी कैटेगरी की। एमबीसी कैटेगरी अब की बार जो पोस्ट है दोस्तों वो केवल पाँच प्रस्तावित की गई है और पिछली बार चार थी, तो ये मान के चलिए कि अब की बार प्लस एक हो गई है, एक पोस्ट अब की बार बढ़ा दी गई है।
मेल कैंडिडेट के लिए चार पोस्ट है और फीमेल के लिए एक पोस्ट रखी गई है। कट ऑफ की बात करें दोस्तों तो कट ऑफ रहेगी मेल कैंडिडेट के लिए एमबीसी कैटेगरी से सैंतालीस से पचास नंबर आ रहे हैं तो आपका सौ परसेंट कन्फर्म पीएसटी का कॉल आ जाएगा। और फीमेल कैंडिडेट हैं और चवालीस प्लस नंबर आ रहे हैं आपके या चवालीस भी नंबर आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो आप फिजिकल की प्रिपरेशन आप जारी रखिए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, क्योंकि दोस्तों फिजिकल में ही जो अभ्यर्थी वो पास नहीं हो पाते हैं। पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था दोस्तों, हंड्रेड बच्चों के बेच में केवल सत्रह अट्ठारह और अधिकतम बीस बच्चे ही फिजिकल को पास कर पाए थे। तो आप अपना हंड्रेड परसेंट केवल फिजिकल में ही दीजिए, उसकी निरंतरता बनाए रखिए फिजिकल के लिए, जिससे कि आप मेरिट लिस्ट में अपना नाम निर्धारित कर सकें। दोस्तों एमबीसी के बाद में नेक्स्ट कैटेगरी है एससी की। एससी के लिए अब की बार जो ग्यारह पोस्ट प्रस्तावित की गई है, ग्यारह पोस्टों को मेल और फीमेल में डिवाइड करके मेल के लिए नौ पोस्ट रखी गई है और फीमेल के लिए केवल दो पोस्ट रखी गई है। अब बात करते हैं पिछली बार की कि पिछली बार कितनी पोस्ट थी, तो दोस्तों पिछली बार सेवेंटी थ्री पोस्ट थी, तिहत्तर पोस्ट थी और काफ़ी सारी थी। अब की बार अगर देखा जाए दोस्तों तो पोस्ट में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है पिछले बार की भर्ती के मुकाबले, क्योंकि अब की बार अगर देखा जाए तो ये छः गुना से भी ज़्यादा मतलब कम रखी गई है। पिछली बार छः गुना ज़्यादा थी, अब की बार तो ग्यारह पोस्ट रखी, तिहत्तर पोस्ट है एससी कैटेगरी के लिए। दोस्तों इसकी कट ऑफ के बारे में बात करें एससी के लिए, एससी में अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और आपके 45 से 48 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपका पीएसटी का कॉल आएगा, और फीमेल कैंडिडेट हैं और आपके तैंतालीस या तैंतालीस प्लस नंबर आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट पीएसटी का कॉल आ जाएगा दोस्तों। तो आप अपनी जो फिजिकल पे ज़्यादा ध्यान दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट कैटेगरी है दोस्तों एसटी की। एसटी की बात करते हैं। एसटी में दोस्तों अब की बार जो सत्रह पोस्ट प्रस्तावित की गई है, इन सत्रह पोस्टों को मेल के लिए तेरह रखी गई है और फीमेल के लिए चार रखी गई है। पिछली बार दोस्तों एसटी के लिए पचपन पोस्ट थी, काफ़ी पोस्ट थी पिछली बार, और अब की बार केवल सत्रह ही रखी गई है। कट ऑफ के बारे में बात करें दोस्तों तो कट ऑफ अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और तैंतालीस से छियालीस के बीच में आपके नंबर आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट पी का कॉल आएगा, और फीमेल कैंडिडेट हैं और आपके चालीस से तैंतालीस के बीच में ही नंबर आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट पी का कॉल आएगा। दोस्तों पिछली बार जो टोटल वैकेंसी निकाली गई थी बीकानेर डिस्ट्रिक्ट से वो चार सौ पैंतालीस पोस्ट थी सभी कैटेगरीज को मिला के, और अब की बार जो पोस्ट है वो बिल्कुल कम रखी गई है। तो दोस्तों अब की बार जो कंपटीशन है वो बहुत ही टफ होने वाला है। और जो मैंने ये कट ऑफ बताई है दोस्तों, आप ये सोचेंगे कि सर आप कई अभ्यर्थियों के मन में ये रहेगा कि सर आप तो बिल्कुल कम बता रहे हैं, इससे भी ज़्यादा जाएगी, पेपर ईजी था या हार्ड था, कई तरीके के उनके असमंजस की स्थिति बनी हुई है। तो दोस्तों मैंने सर्वे करवाने के बाद में और जो अनुभव के आधार पर मैं जो ये कट ऑफ बता रहा हूँ बिल्कुल यही हंड्रेड परसेंट सटीक रहने वाली है। अगर डिफरेंस आता है तो एक या दो नंबर का आ सकता है, इससे ज़्यादा नहीं आने वाला है दोस्तों। तो आप जो प्रिपरेशन अपनी फिजिकल की स्टार्ट नहीं की है जिन अभ्यर्थियों ने, तो उनसे निवेदन किया आप फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए और निरंतरता बनाई रखिए, क्योंकि बिना निरंतरता के आपको सफलता हासिल नहीं हो पाती है। अगर फिजिकल अच्छा होगा दोस्तों तो आप मेरिट सूची में आप अपना नाम दर्ज करा पाएंगे।
दोस्तों अगर किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न है आपके या कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों आप बीकानेर जिले से अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है और आपके कितने नंबर बन रहे हैं, कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, जिससे कि अन्य अभ्यर्थियों के जो मोटिवेशन है वो डाउन हो रखा है। क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी है वो असमंजस की स्थिति उनकी ऐसे ही बनी हुई है कि सर हमारे इतने नंबर आ रहे हैं, क्या हमारा फिजिकल का कॉल आएगा या नहीं आएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपने अगर पूरा देखा है तो आप निश्चित रहिए, अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं जो मैंने इसमें बताए हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट पी का कॉल आएगा। बस आपसे एक यही निवेदन है कि आप अपना जो शत प्रतिशत है वो फिजिकल में दीजिए, बस रेस पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए, सुबह जल्दी उठ के, और इसी पे ही कंप्लीट कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो आप अपना सिलेक्शन भी दोस्तों निर्धारित कर पाएंगे। I hope दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपका किसी भी तरीका का कोई डाउट है, कोई भी प्रश्न है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, या हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो। तो हमारा इंस्टा आईडी है एग्जाम अंडरस्कोर मित्रा के नाम से, वहाँ मैसेज करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।